सावनेर थाना अंतर्गत यश बार के पीछे स्थित घर में चल रहे न्यू राँयल लॉज संचालक पर अनैतिक मानवीय वाहतुक कक्ष nagpur द्वारा कार्रवाई होने से परिसर में हड़कंप मच गया। सावनेर शहर में पिछले कुछ वर्षों से कुकुरमुत्ते की तरह उग आए लांजों की आड़ में देह व्यापार होने की खबर आम है, किंतु दे लेके सब चलता रहता है। इसकी तर्ज पर यह अवैध व्यवसाय पूरी तरह से शबाब में है, जिसके चलते गली गुलूचे खेत खलियानों में लांच का व्यवसाय धड़ल्ले से जारी है, जिसमें nagpur के रेड लाइट बंद होने से ग्रामीण क्षेत्रों में लांच के आड़ में लड़कियां परोसो जाने की खौरकंद और फलने फूलने लगा है। न्यु राँयल लॉन्ज में चल रहे देह व्यवसाय की जानकारी अनैतिक मानवीय वाहतुक कक्ष nagpur ग्रामीण को लगते ही उप अधिकारी राहुल झालटे को इसकी जानकारी अपने वरिष्ठ अधिकारियों को देकर महिला पुलिस हवलदार ज्योति वानखेड़े को कार्रवाई के आदेश देकर पत्रकार अरुण मनमोहन ऋषि के न्यु राँयल लांजेवार रेड कर उसे इस घिनौने व्यवसाय करते हुए रंगे हाथों धर दबोच लिया गया। तय मुताबिक उक्त रेड के लिए एक बोगस ग्राहक को भेजकर कार्रवाई शुरुआत की गई, जिसके तहत ग्राहक को पाँच पाँच सौ के दो नोट देकर भेजा गया। ग्राहक के अंदर से इशारा करते ही कार्रवाई के लिए दबिश दी गई। बैठक अनैतिक मानवीय वाहतुक प्रतिबंधक विभाग nagpur के महिला उपनिरीक्षक मीरा मटाले, अधिकारी ज्योति वानखेड़े, स्वाति लोखंडे, सिपाही प्रफुल्ल भालुतकर तथा आर्थिक गुन्हा शाखा nagpur के आसिफ सैयद तथा पंचों को लेकर न्यु राँयल लॉन्ज की तलाब लेने पर लॉन्ज के कमरे में दो का बंद दरवाजा खटखटाने पर ग्राहकों द्वारा दरवाजा खोला तो कमरे में जूनी बुधवारी काटोल की 30 वर्षीय युवती अर्धनंग अवस्था में पाई गई, जिसे पूछताछ करने पर उसने बताया कि उसकी जयश्री नामक सहेली ने बताया कि न्यु राँयल लॉन्ज में महिलाओं के लिए जॉब उपलब्ध है, जिसके चलते वो यहां आकर इस देह व्यवसाय में लिप्त हुई, जहां उसे प्रति ग्राहक पाँच सौ रुपये लॉन्ज से प्राप्त होने की बात अपने बयान में कही गई तथा पिछले एक वर्ष से इस न्यु राँयल लॉन्ज में चल रहे देह व्यवसाय से जुड़े होने की पुष्टि हुई। वहीं 31 मार्च की दोपहर करीब 1 बजे के दरमियान अनैतिक मानवीय वाहतुक प्रतिबंधक कक्ष nagpur ग्रामीण की ज्योति दीपक वानखेड़े अपने दलबले न्यु राँयल लॉन्ज संचालक अरुण रुशिया तथा मैनेजर वासु अंसारी के खिलाफ सावनेर थाने में करीब 3 माह पहले ही 29 दिसंबर 2022 की शाम करीब 7 बजे लॉन्ज में पहचान छुपाकर जिसमें फरोशी हेतु कमरे उपलब्ध कराने के दोषी पाते हुए मामला दर्ज है, जो अब न्याय प्रविष्ट है। 3 माह बाद उसी लॉन्ज में 31 मार्च 2023 की कार्रवाई के दौरान देह व्यवसाय कराए जाने की पुख्ता सबूतों के साथ हुई कार्रवाई से सिद्ध हो चला है कि शहर के लांजों में लॉन्ज व्यवसाय की आड़ में खुलेआम देह व्यवसाय चल रहा है। स्थानिक पुलिस तथा अनैतिक मानवीय वाहतुक विभाग से शहरवासियों की मांग है कि वे शहर में बेखौफ फल फूल रहे इस लॉन्ज संस्कृति पर नकेल कसकर शहर के युवक युवतियों के भविष्य के गर्त में जाने से बचाए। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।